आज हम लोग एम ए सेकेंड सेम आज हम लोग gwalior inscription of Mihirbhoj पढ़ने वाले हैं। ये आप लोगों के सेकेंड यूनिट का सेकेंड लास्ट टॉपिक है। हम लोग को पता है कि गुर्जर प्रतिहार वंश के प्रतापी शासक मिहिर भोज ने काफ़ी यशस्वी उपलब्धियाँ उपलब्धियाँ की थी और गुर्जर प्रतिहार वंश को एक महान वंश बनाने में नागभट्ट द्वितीय के बाद मिहिर भोज का ही नाम लिया जाता है। तो आज हम लोग gwalior प्रशस्ति जो उनकी थी उसके विषय में देखेंगे, क्योंकि ये ये प्रशस्ति इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके अंदर हम लोग उस साम्राज्य के जो भी शासक हैं, मतलब गुर्जर प्रतिहार के शासकों की एक लंबी सूची हमें मिहिर भोज तक की प्राप्त होती है। तो आज हम लोग इस अभिलेख को देखेंगे। Gwalior Prashasti of Gurjar Pratihara ruler Mihir Bhoj. This inscription is also called Sagartal Prashasti of Mihir Bhoj. इस अभिलेख को मिहिर भोज की सागरतल प्रशस्ति भी कहा जाता है। Sagartal is situated in Gwalior. Sagartal Gwalior में स्थित है, इसलिए ये gwalior प्रशस्ति भी बोला जाता है। This is a famous inscription of Mihir Bhoj which, which also provides the detail of the provisions king, uh, previous kings of Mihir Bhoj. यह इसलिए महत्वपूर्ण है कि ये मिहिर भोज से पहले के शासकों की सूचना देता है। This inscription started to giving the detail of from Nagabhata Pratham to first to Mihir Bhoj. ये नागभट्ट प्रथम से मिहिर भोज तक के शासकों की काफ़ी विस्तृत जानकारी प्रदान करता है। According to this Prashasti, this branch of Kshatriya belongs to Ujjain, MP, <clears throat> and the Vatsaraj and ancestor Pratihars called him, her, himself a Kshatriya Pungaveshu, also defeated army of Mlekshadip. इस अभिलेख के अनुसार <clears throat> जो सबसे पहला ये लोग उल्लेख करते हैं, सबसे पहले शासक की, वो वत्सराज हैं। और इसमें ये कहा जाता है कि यह शाखा जो है क्षत्रियों की शाखा है और उज्जैन स्थित थी। और इसमें ये भी कहा जाता है कि वत्सराज के जो पूर्वज थे वो जो कि मिहिर भोज का वत्सराज पूर्वज था और ये वत्सराज खुद खुद को क्षत्रिय पुंगवेशु कहता है और म्लेच्छाधिप सेनाओं को हराने वाला कहता है। ये दोनों उपाधियाँ जो हैं वत्सराज से संबंधित हैं। In this inscription it is also said that the dynasty was organized by the Somitriya Lakshman because the son of Sumitra Pratiharan the army of Meghnad to they called they all called Pratihars. इस अभिलेख को अभिलेख में ये कहा गया है कि प्रतिहार डायनेस्टी जो है वो जो सुमित्रा के पुत्र लक्ष्मण यानी सौमित्रेय मतलब लक्ष्मण के द्वारा से उत्पन्न है ये वाली क्षत्रिय जाति। और इसमें ये भी कहा गया है कि ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि सौमित्र ने अर्थात लक्ष्मण ने मेघनाथ की सेना को प्रतिहरण किया था, रोका था, इसीलिए हम भी प्रतिहार कहलाएँगे। This is the origin of the dynasty. According to this inscription, Vatsaraj increased the glory of dynasty by winning the many wars. Vatsaraj बहुत सारी युद्धों को जीत करके इस वंश की गौरव को बढ़ाता है। Vatsaraj defeated a powerful community named Bhandi. Bhandi जाति के लोगों को वो हराता है। Again Vatsaraj captured Kannauj and extended the territories by defeating the Agni by defeating the Audheya dynasty of the Kannauj. इसके बाद वत्सराज जो है वह कन्नौज के ऊपर आक्रमण करके वहाँ के औधेय वंश को हरा कर कन्नौज पर कैप्चर कर लेता है। और यहीं से कन्नौज को कैप्चर करने के बाद ही बच्चों त्रिराष्ट्र संघर्ष जो पाल प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बीच हुई थी वो प्रारंभ हो जाता है। इसलिए आगे हम लोग इसको देखेंगे इसका वर्णन। Again Nagabhata second got the victory on Andhra Andhra Sindh Vidarbha and Kalinga. नग नागभट्ट द्वितीय जो इनके मिहिरभोज से पहले सबसे प्रतापी राजाओं में से आते हैं, इनकी विजयों का उल्लेख देता है ये अभिलेख। वो बताता है कि आंध्र में सिंध, विदर्भ और कलिंग में इसकी बिक्री हुई है। साथ ही उसने कुछ और क्षेत्र जैसे गुजरात का आनर्त, मालवा, किराल, हिमाचल प्रदेश का किरात, तुरुष्क तुरुष्क जो था पश्चिमी भारत में कुछ जो मुस्लिम राज्य थे उनको कैप्चर करने का डिटेल देता है ये, और वत्स और कौशाम्बी, इन सभी जगहों की जो विजय थी वो नागभट्ट द्वितीय ने करी थी, ऐसा यह अभिलेख बताता है। According to this Prashasti, like, like insects which attracts towards the fire, Andhra, Sindh, Vidarbha and Kalinga attracted to Nagabhata second. जिस प्रकार से इसमें ये कहा गया, जिस प्रकार से अग्नि की ओर जो कीड़े पकौड़े होते हैं वो आकर्षित होकर के अग्नि में गिर जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से आंध्र, सिंध, विदर्भ और कलिंग भी नागभट्ट द्वितीय की तरफ आकर्षित होकर के उनकी शरण में आ गए। Gwalior inscription also given the next weak ruler Rambhadra. Rambhadra के बारे में जो एक कमज़ोर शासक था गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी में, उसकी डिटेल देता है। In this period Rashtrakuta and Pala kings started attack on this empire. जैसा कि त्रिराष्ट्र संघर्ष चल रहा था, इसलिए राष्ट्रकूट और पाल शासकों ने कई अटैक जो हैं इसके ऊपर, रामभद्र के ऊपर किए थे। The next and the important ruler was Mihir Bhoj. In the period Gwalior inscription was inscribed.
किसका फ़ोन है?
इसमें जो है अगला जो शासक है महत्वपूर्ण वो gwalior प्रशस्ति का शासक है और gwalior प्रशस्ति के इस शासक को जो है आप लोग gwalior प्रशस्ति का सबसे महत्वपूर्ण शासक मिहिर भोज है जो हमको इस समय दिखाई देता है। और according to this inscription he was taken the title Adi Varaha. He has also issued coins of same title. Adivaraha का जो टाइटल था वो इसने लिया था और यही आदिवराह का टाइटल जो है वो अपने सिक्कों में भी लेता हुआ दिखता है। डिटेल में मिहिर भोज की विक्ट्रीज़ को यह अभिलेख दिखाता है। First he captured Kalinjar by Chandel, पहले चंदेलों से कालिंजर जीता। उसके बाद some important places like Mandsaur, sorry Mandore, he captured Mandore region Rajputana का उसने जहाँ पर एक शाखा भी प्रतिहारों की थी वो जीत ली। He captured Kalachuri dynasty, Guhil dynasty, Karnal of Punjab and some recovered some western area from the Hunas. ये सारी विक्ट्रीज वो करता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ पश्चिमी क्षेत्र जहाँ पर हूण, हूणों के वंशज राज्य कर रहे थे वो भी ये जीत लेता है। Gwalior and Devgarh were also in this region. इसमें यह भी दिया गया है कि वो gwalior और देवगढ़ भी उसके परिक्षेत्र में आ गए थे। The war was war with Pal king Devpal is given in this inscription. Devpal एक बहुत प्रमुख राजा है और देवपाल अपने इंस्क्रिप्शंस में ये बता रहा है कि उसने मिहिर भोज को हराया। यद्यपि मिहिर भोज का इंस्क्रिप्शन इस बात को कह रहा है कि पाल एक, देवपाल एक महत्वपूर्ण राजा था और उसके साथ हुआ जो युद्ध था वो अनिर्णीत था। और यहाँ पर यह भी कह रहा है मेहरपाल की, सॉरी मिहिर भोज की वह उसके पुत्र को finally Mihir Bhoj defeated the son of Devpal. इस प्रशस्ति के अनुसार ये कह रहा है कि उसके पुत्र को हरा करके और मिहिर भोज जो है पालों को जो है परास्त करता है। So we can say that this is the most important prominent inscription of Gurjar Pratihara. It is not only given the information about the Mihir Bhoj but important information about the rulers from the Nagabhata first to the Mihir Bhoj. देखिए, यह एक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण अभिलेख है मिहिर भोज का और यह मिहिर भोज का ना केवल मिहिर भोज के बारे में बल्कि नागभट्ट प्रथम से लेकर मिहिर भोज तक जितने भी शासक हुए हैं उनके बारे में और उनकी उपलब्धियों के बारे में प्रकाश डालता है। So by this way this is the very important inscription. और आप लोगों के चूँकि gwalior परिक्षेत्र मध्य प्रदेश में ही आता है इसीलिए इसी विशेष दृष्टि से आप लोगों के सिलेबस में इसको रखा गया है। तो अब आप लोग इस, इसके आधार पर अपना लेक्चर तैयार कर लीजिए। Thank you very much.